हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुज और आज मैं आप लोगों को तीन नए कानून जो बेसिकली अपराध कानून है संसद ने पारित किए हैं उनके बारे में जो है डिफाइन करूँगा। तो इसके अंतर्गत अगर हम बात करें तीन नए जो कानून संसद ने पारित किए हैं वो कौन-कौन से हैं, किस तरीके से हमें इनको जो है तैयार करना है और ये एग्ज़ाम में आपके पूछे जा सकते हैं। पहला देखिए, इसमें पॉइंट लिखा हुआ है कि तीन अपराध कानून संसद में पारित। तो संसद आप जानते हैं पार्लियामेंट जो है वो बनती है आपके लोकसभा और राज्यसभा प्लस आपका आप जानते हैं कौन, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो president of India, Lok Sabha, Rajya Sabha, इनसे मिल करके बनता है आपका कौन, आप याद रखिएगा इस चीज़ को, वो बनता है आपका पार्लियामेंट। ठीक है, तो पार्लियामेंट में कोई बिल कैसे पारित होता है, कैसे चीज़ें होती हैं, इसको आप समझिएगा। से लोकसभा या इधर आपका वो राज्यसभा से कोई बिल लाया जाता है और अगर हमें कोई परिवर्तन करना है, कोई चेंज करना है, तो लोकसभा में जो है बिल आता है और लोकसभा पर उस, उस पर चर्चा करता है और फिर वो राज्यसभा में जाता है। राज्यसभा में भी चर्चा होती है और चीज़ों को अमेंड करके फिर प्रेसिडेंट के पास भेजा जाता है और प्रेसिडेंट अब उस पर अगर साइन करता है, अपनी असहमति सहमति देता है, सहमति देता है तो वो बन जाता है आपका एक्ट। तो बिल आपका बेसिकली कब आया और वो कब एक्ट बना, ये सब प्रोसेस हमें पढ़ना है। तो याद रखिएगा तीन नए संशोधन किए गए हैं संसद के द्वारा और ये आपके आईपीसी, सीआरपीसी और आपके इंडियन एविडेंसेस एक्ट में जो है आपके परिवर्तन किए गए हैं। तो आप इसको विजुलाइज करिएगा अच्छे से और चीज़ों को समझिएगा और हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको चीज़ों को समझा दें। अगर देखिए यहाँ पे तीन नए अपराध कानून संसद में पारित किए गए हैं, जिसमें आपको पता है हम ब्रिटिशर्स कॉलोनी है और ब्रिटिशर्स कॉलोनी थे उस समय ब्रिटिशर्स ने आपका आईपीसी इंडियन पेनल कोड आपका 1860 है ना, और आपका दूसरा जो है वो है सीआरपीसी है ना, सीआरपीसी ये आपका है 1898 है ना, और एक आपका नंबर तीन पे है इंडियन एविडेंसेस एक्ट है ना, ये आपका है 1872। ये देखिए आपके तीन जो आपके बेसिकली आईपीसी और सीआरपीसी और आईईए इंडियन एविडेंसेस एक्ट, इनमें बदलाव हुए हैं। क्या-क्या बदलाव किए गए हैं इसको हम लोग विजुलाइज करेंगे और समझेंगे। देखिएगा इनकी जगह पर क्या-क्या किया गया है वो भी हम देखेंगे। तो इस क्रम में फर्स्टली हम यहाँ पर देखेंगे कि लिखा है संसद के शीतकालीन सत्र में कहा जा रहा है कि भारतीय न्याय संहिता यानी बीएनएस विधेयक 2023 और भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता विधेयक 2023 और भारतीय साक्ष्य विधेयक 2023 को मंजूरी प्रदान की गई। अब देखिएगा आपको पता है कि विधेयक, तीन विधेयक आए बैक टू बैक, एक आपका ट्वेंटी दिसंबर और एक आपका बेसिकली आप याद रखिएगा ट्वेंटी वन दिसंबर, है ना, और एक आपका डेट है ट्वेंटी फाइव दिसंबर। ये तीनों डेटें आप याद रखिएगा, सन 2023 की बात है, सन 2023 की बात है, सन 2023 की बात है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या हुआ, ट्वेंटी दिसंबर को ये जो बिल है ट्वेंटी दिसंबर को सबसे पहले लोकसभा में आता है, ठीक है। कहाँ पे आता है? लोकसभा में ये आपका इंट्रोड्यूस किया जाता है। याद रखिएगा इस चीज़ को, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको मैं बता रहा हूँ। देखिए ये ट्वेंटी जो है आपका ट्वेंटी दिसंबर को ये लोकसभा में आता है। लोकसभा में आपको पता है ये पारित होता है, फिर ये राज्यसभा में आता है। ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को ये राज्यसभा में पारित हो जाता है और ट्वेंटी फाइव दिसंबर को, जिसको आप कहते हैं ट्वेंटी फाइव दिसंबर अटल दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपको पता है अटल बिहारी वाजपेयी जी की जो है ये आपका जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है और ट्वेंटी फाइव दिसंबर को ही सुशासन दिवस यानी गुड गवर्नेंस डे के रूप में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। और अगर हम बात करें इसी दिन ये जो है राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति जी इस पर क्या करते हैं, अपने साइन करते हैं और ये आपका बन करके तैयार हो जाता है एक्ट और ये कानून 25 दिसंबर को लागू भी कर दिया जाता है। जैसे ही कानून लागू किया जाता है तो आपके इसके जो है चीज़ें देखने को मिलती हैं कि लोग इसका विरोध कर रहे हैं। तो क्यों विरोध हो रहे हैं, क्या इसमें अमेंड किए गए हैं आईपीसी 1860 और सीआरपीसी 1898 और आईईए यानी इंडियन एविडेंसेस एक्ट 1872 में क्या-क्या जो है बदलाव किए गए हैं उनको हम लोग विजुलाइज करेंगे। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो इस आगे बढ़ने के क्रम में हम देखेंगे किस तरीके से चीज़ें तैयार करनी है। देखिएगा तो हम बेसिकली जितने भी एक्ट हैं इनमें क्या-क्या बदलाव हैं उनको देखते हुए चीज़ों को तैयार करेंगे और आप देखिएगा इस चीज़ चीज़ें आपकी बहुत ही आसान हो जाएंगी, आसानी से चीज़ें आप कवर अप कर पाओगे। अगर हम बात करें, इसमें देखो लिखा है कि तीन विधेयक 21 दिसंबर को लोकसभा में, 20 दिसंबर को जो है आपके जो है आपके लोकसभा में और 21 दिसंबर को राज्यसभा में, ठीक है, और 25 दिसंबर को आपके जो है राष्ट्रपति के सब पास इसकी मंजूरी मिल गई। और मंजूरी मिलने के बाद इन तीनों विधेयकों, है ना, जितने भी तीनों विधेयक हैं इसमें जो बदलाव हुए हैं, एक तो आपको मैंने बताया था आईपीसी, है ना, 1860 में जो आया उसमें बदलाव किया गया है, और मैंने फिर बताया था सीआरपीसी, सीआरपीसी आपका 1898 में बदलाव किए गए, ठीक है। और उसके बाद आप जानते हैं जो आपका आता है भारतीय यानी इंडियन एविडेंसेस एक्ट, ये आपका 1872 में बदलाव किए गए हैं, ठीक है। ये क्या बदलाव लाए गए हैं उनको हम देखते हैं। इन तीनों कानूनों को अस्तित्व में लाने के बाद औपनिवेशिक काल में अपराध, आपराधिक कानूनों में कई महत्वपूर्ण बदलाव हो गए हैं। आतंकवाद, जैसे आतंकवाद है, टेररिज्म, लीचिंग है, लिंचिंग, लिंचिंग मतलब मॉब लिंचिंग, तो मॉब लिंचिंग है और राष्ट्रीय सुरक्षा को जो खतरे में डालते हैं उनके लिए अपराध की कड़ी सजा का प्रावधान कर दिया गया है। अगर बात करें इन तीन नए जो कानून है उसमें क्या-क्या बदलाव किए गए हैं उनको समझिएगा। देखिए पहला लिखा हुआ है कि गंभीर अपराध। गंभीर अपराध को हम लोग कहते हैं कोई हीनस क्राइम हो गया है, तो कोई हीनस क्राइम अगर हुआ है, बहुत ही आपका ब्रूटल टाइप का आपका अगर कोई अपराध है, यानी कोई बेसिकली जो क्राइम है अगर किया गया है, तो उसमें देखिए पहला लिखा हुआ है नाबालिग से रेप के दोषी को उम्र कैद की फांसी होगी, यानी उम्र कैद हो सकता है और फांसी की सज़ा होगी। अगर अब कोई नाबालिग के साथ रेप करता है तो उस दोषी को उम्र कैद या फांसी की सज़ा दे दी जाएगी। पहले फिर देखिए लिखा है रेप की धारा जो है आपकी 375, यानी सेक्शन 375, आप याद रखिएगा इस चीज़ को, सेक्शन 375 और सेक्शन 376 में अब बदलाव किए गए हैं और बदलाव होने के बाद यही धारा आपकी 63 हो गई है और ये 69 हो गई है। तो याद रखिएगा रेप की धाराएँ अब 63 और 69 कर दी गई हैं, जो पहले 375 और 376 के अंतर्गत जानी जाती थी। तो आप इसको समझ लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ने के क्रम में चीज़ों को देखेंगे। देखिएगा अब हम इसके अंतर्गत एक नया पॉइंट लेंगे, वो आप लोग इसको समझिएगा। कहते हैं कि जो सेक्शन, आप इसको समझिएगा पॉइंट्स को, सेक्शन 375 क्या है आपसे अगर देखा जाए तो उस 375 जो है वो क्या है, अगर इसको आप पता करना चाहते हैं, भाई क्या बदलाव हुए हैं, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो सेक्शन 375 क्या कहता है इसको आप समझिए। ये बताता है बलात्संग। इसको आप समझ लीजिएगा इस तरीके से कि इसको बलात्संग के अंतर्गत डालते हैं। बलात्संग क्या होता है, यानी कि कोई स्त्री है, है ना, और उस स्त्री को आप जो है गलत तरीके से आप उसको मतलब उसका जो गुदा है या मूत्र मार्ग है या फिर इस तरीके से उसमें पेनिट्रेशन करते हैं, तो इस तरीके से ये बुरा माना जाता है। और इसको जो है ऐसे मतलब a man is you know commit the rape if penetrate his penis in any extent into the vagina, mouth, है ना, यूट्रस या फिर anus of a woman makes her do so him with the other person, यानी या तो खुद करता है दूसरे से करवाता है, इस टाइप का जो होता था तो इसको बलात्संग के अंतर्गत डाला जाता था। तो इस सेक्शन में कुछ बदलाव किए गए हैं, याद रखिएगा। और अब ये जो 375 सेक्शन है वो आज की डेट में आपकी 63 सेक्शन के नाम से जानी जाएगी। और जो आपका सेक्शन 376 था, जिसमें हम लोग 376 के अंतर्गत क्या पढ़ते हैं बच्चे, ये धारा अगर कोई महिला है और उसके साथ आप बिना उसकी मर्जी के शारीरिक संबंध बनाते हैं, यानी आप उससे सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करते हैं बिना उसकी मर्जी के, विदाउट his consent, तो वो एक रेप माना जाएगा और उस रेप केस में उसको रेप के रूप में जो है किया जाएगा। तो आप याद रखिएगा इसमें सेक्शन 63 और ये जो आपकी 76 है, 376, इसको सेक्शन 69 माना जाएगा। तो सेक्शन 69 क्या है आप याद रखिएगा, 376 और ये। अब आप आगे बढ़ेंगे, फिर कह रहा है कि हत्या 302 में थी, अब वो 101 में हो जाएगी। गैंग रेप का दोषी 20 साल तक की सज़ा या फिर जिंदा रहने तक जेल में सज़ा होगी उसको। मॉब लिंचिंग की बात करें तो उसको फांसी की सज़ा हो, होगी। मॉब लिंचिंग का मतलब जैसे शक के आधार पर जब जनता यानी पब्लिक, मॉब का मतलब ही होता है पब्लिक, है ना, आप जानते हैं मॉबोक्रेसी, है ना, इस तरीके से आप मॉब और लिंचिंग का मतलब दौड़ा के किसी को मार देना, तो ये मॉब लिंचिंग जैसे जो केसेस हो रहे हैं तो जैसे इस तरीके के केसेस में जो है आपको फांसी की सज़ा तक हो सकती है। अब, अब देखिए आप समझिए, गैंग रेप की 20 साल की सज़ा या जिंदा रहने तक की जेल की सज़ा हो सकती है। मॉब लिंचिंग जैसी सज़ाएँ में फांसी मिलती है, मिले, मिलेगी अब तो इसमें 302 को आप 101 के रूप में जानेंगे, जबकि ये हत्या के अपराध होते हैं 302 के अंतर्गत। अब देखिए एक्सीडेंट के मामलों में कुछ बदलाव किए गए हैं। जैसे आपके वाहन है और वाहन चालक है, किसी से घायल हो जाए कोई ड्राइवर के द्वारा, और अगर ड्राइवर उस पीड़ित को स्टेशन अस्पताल पहुंचा दे, यानी पुलिस स्टेशन या अस्पताल पहुंचा दे, तो सज़ा कम दी जाएगी। हिट एंड रन में 10 साल की सज़ा मिलेगी। और आप जानते हैं कि जो सिर पर लाठी मारने के लिए असामान्य झगड़े की धारा लगती है, अब विक्टिम को ब्रेन डेड की स्थिति में जो है आपका 10 साल की सज़ा मिलेगी। ट्रायल के मामले अगर देखिए क्या हो रहा है, ट्रायल के मामलों में ये कह रहे हैं कि ट्रायल के मामलों में किसी व्यक्ति को जो गिरफ्तार किया गया है, पुलिस को उसके परिवार को जानकारी देनी होगी। पहले ऐसा नहीं होता था कि अगर कोई व्यक्ति को ट्रायल मतलब गिरफ्तार किया गया तो उसके परिवार को जानकारी देना या ना देना वो पुलिस की मतलब सुविधा पर होता था। लेकिन आज की डेट में क्या है, पुलिस को देना ही पड़ेगा, उसके परिवार को ज़रूरी होगा। पहले ज़रूरी नहीं था, पहले या ज़रूरी नहीं था, लेकिन अब उसके परिवार को पहले इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि फलां व्यक्ति को जो है गिरफ्तार किया गया है। किसी केस में 90 दिनों में क्या हुआ इसकी जानकारी पुलिस विक्टिम को देगी, है ना। और अगर 90 दिनों के भीतर कोर्ट के सामने पेश नहीं होता है तो गैर मौजूदगी में जो है ट्रायल होने लगेगा। फिर कह रहा है कि गंभीर मामलों में आधी सज़ा काटने के बाद रिहाई हो सकती है, सकती है, याद रखिएगा। अब ट्रायल कोर्ट का फैसला अधिकतम 3 साल में देना होगा, ये कंपल्सन हो गया है। मुकदमा समाप्त होने के बाद जज को तैंतालीस दिन में फैसला देना होगा और 7 दिन के भीतर सज़ा सुनानी होगी। दया की याचिका दोषी ही दायर कर सकता है। अभी तक एनजीओ संस्थान याचिकाएं दायर करते थे, अब दोषी भी जो है आपका जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, पहले वे जो है रिट्स वगैरह दायर करते थे। आज की डेट में क्या होगा, दोषी जो है, जो अक्यूज्ड है, वो भी अपने जो है दया याचिका को दायर कर सकता है, पिटीशन दे सकता है। फिर कह रहा है कि संशोधन में नाइनटीन जो 1860 में बने इंडियन पेनल कोड की जगह पर भारतीय न्याय संहिता 2023 हो जाएगा।
नाइन एटीन नाइन्टी एट के अंतर्गत जो सीआरपीसी है उसकी जगह पर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 हो जाएगा। 1872 के अंतर्गत जो इंडियन एविडेंसेस कोड है उसकी जगह पर अब भारतीय एविडेंसेस कोड 2023 हो जाएगा। नए संशोधन के बाद कई जो है धाराएँ जो हैं, जो सेक्शंस हैं, उनमें बदलाव किए जा रहे हैं। जैसे कि आईपीसी 511 थे, अब वो जो है नए जो अब आएँगे तो 558 रह जाएँगे। 175 बदली जाएँगी, जिसमें 20 नई जोड़ी जाएँगी और 22 अन्य जो सेक्शंस हैं वो ख़त्म कर दी गई हैं। फिर कहते हैं कि जो इस तरह सीआरपीसी में बदलाव किए गए हैं, 531 धाराएँ बचेंगी आज की डेट में, 177 जो धाराएँ हैं, सेक्शंस जो हैं वो बदलेंगी और नाइन नई जो है जुड़ेंगी, और जो 14 धाराएँ हैं वो ख़त्म होंगी और ट्रायल तक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रावधान होते रहेंगे। और पहले ये नहीं था, अब ट्रायल जो है वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भी करेंगे, डिजिटलाइज्ड हो जाएगा। ठीक है, बीएनएस की बात करें भारतीय न्याय संहिता की, तो 20 नए अपराध जो है जोड़े गए हैं। अगर बात करें हम भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत 170 धाराएँ जोड़ी जो है धाराएँ होंगी और 24 जो धाराएँ होंगी वो बदलेंगी, दो नई जुड़ेंगी, है ना, और 6 को निरस्त कर दिया जाएगा। Organised crime, hit and run, mob lynching, है ना, ये देख रहे हैं आप लोग, सजा के प्रावधान किए जाएँगे। डॉक्यूमेंट, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल रिकॉर्ड शामिल किए जाएँगे। और आज की बात आपको बता दें, आईपीसी में 19 प्रावधानों को हटा दिया गया है, 33 अपराधों में कारावास की सज़ा बढ़ा दी गई है और तिरासी अपराधों में जुर्माने की सज़ा बढ़ा दी गई है। छह अपराधों में सामुदायिक सेवा की सज़ा का प्रावधान किया गया है। गृह मंत्री के संसद में दिए गए बयान के अनुसार कानून निर्माण से पूर्व जहां सुझाव दिए गए हैं उनका विवरण निम्नलिखित है। देखिए, जब आपके गृह मंत्री बेसिकली जो है अमित शाह, उन्होंने होम मिनिस्टर ने बेसिकली कुछ सुझाव दिए थे कि कानून निर्माण से पूर्व उन्होंने कौन-कौन सी चीज़ें जो है विवरण दिया है, उनको आप देख लीजिएगा। सितंबर 2019 में तीनों कानूनों पर काम चालू हुआ था और 2020 में हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजों को, ठीक है, हाई कोर्ट जो है और सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं और जो विश्वविद्यालय को पत्र लिखे गए थे, उनसे सुझाव मांगे गए थे। यानी आप समझ लीजिए ना, 2019 से ये कार्य चल रहा था और धीरे-धीरे उसमें चीज़ें हुई और, और आज आप 2023 में उन चीज़ों को दृष्टिपटल पर देख रहे हैं। 2021 में सांसदों, सांसदों फिर आईपीसी की जो अधिकारी, अधिकारी हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो कलेक्टर हैं उनको पद लिखे गए, पत्र लिखे गए और 2020 में कानूनों को समाहित करने पर काम चालू हुआ, यानी उनको कलेक्ट करना चालू किया गया जो कानून बन गए थे। फिर 18 स्टेट्स और 6 जो आपके यूनियन टेरिटरीज हैं और सुप्रीम कोर्ट के 16 हाई, हाई कोर्ट जो हैं और बेसिकली 5 न्यायिक अकेडमी है, है ना, और 22 जो आपके यूनिवर्सिटीज़ हैं, 42 जो आपके बेसिकली संसद हैं और, और basically 135 I P, I P S अधिकारियों और 22 जो है, बयालीस जो है 42 सुझावों को मिलाकर ये कानून बने हैं। आप समझ सकते हैं ना, काफ़ी रिसर्च और काफ़ी जद्दोजहद के बाद ये कानून निकल करके आए हैं। 128 बैठकें हुई हैं इस पर, है ना, दोनों कानूनों की तुलना की गई है, फिर स्टैंडिंग कमेटी को ये भेजे गए हैं और सेवेंटी सेवेंटी टू सुझावों के बाद इन कानूनों को शामिल किया। आप समझ लीजिए कि कमेंट, कमेटी भी इसमें 72 सुझाव दिए हैं, उन्होंने अपने रिकमेंडेशन दिए हैं, अपने सुझाव दिए हैं, एंड आफ्टर that ये आपके एक्टों में बदलाव किए गए हैं। तो I hope ये छोटा सा वीडियो आपको समझ में आया होगा। और इसी तरीके से हम अगला जो आपका टॉपिक है, जितने भी आपके पॉलिटी में बदलाव हुए हैं उन सबको हम एक साथ बंचेज में देखेंगे। इस तरीके के हमारे 10 वीडियो और आएंगे जिसमें हम चीज़ों को कंप्लीट तरीके से डिस्कशन करेंगे। Okay, thanks.